आज हम अपनी बुक में वर्क करेंगे पेज नमबर 25, पेज नमबर 25, पेज नमबर 25, पेज नमबर 25, यहाँ अभ्यास लिखा हुआ है, कुछ पढ़ने के लिए है, मौखिक यानि ओर्ल करना है यहाँ पे, पमे छोटाऊ की मातरा पित्र, त में छोटाऊ की मातरा न दातुन, गमई उख्य मातरा ल में आकी मातरा ल गुलाल, गमे छोटाऊ की मातरा ज जर मोजरात, मा, धा, धा में छोटाओं की मात्रा, मधू, बा, टा, टा में छोटाओं की मात्रा, और यहां लिखा है बड़ा आ, और हुआ बटुआ, हामे आ पे आ, आ में आ की मात्रा भी कह सकते हैं, जैसे कि बा, टा, टा में छोटाओं की मात्रा, आ, आ की मात्रा, बटुआ, मा, था, था में छोटाओं की मात्रा, रा, रा में आ की मात्रा, मथुरा, धा, धा में छोटाओं की मात्रा, श, धनुष बा, बा में छोटाओं की मात्रा, रा, रा में छोटी की मात्रा, या, या में आ की मात्रा, बुडिया का छा छा में छोटाओ की मातरा आ आ में आ की मातरा कच्छुआ अगला है प्रश्ण दो यहां लिखित वर्ख है यानि लिखना है हमको बुक में ही यह हम वर्ख करेंगे तो पैंसिल ले लीजे हाथ में आपने देखा हुआ कि जब मैं आपको रीडिंग लगवारी होती है तो मेरे हाथ में पैंनिया पैंसिल होता है इसी तरह आप भी पढ़ते समय हाथ में पैंनिया पैंसिल ले करके पढ़े या अपनी फिंगर को उस शब्द पे अक्षर पे रख करके पढ़ना सीखें प्रश्न दो चित्र देखकर सही शब्द पर गोला लगाओ यह गोले का चेहन बनाया हुआ है और यहां लिखा है गोला लगाओ अब यहां चित्र बना हुआ है यहां पर यह देखिए और सामने लिखा है बुडिया, चुईया, कुटिया गोला बनाया हुआ है लोने बुडिया पर क्योंकि चित्र सामने बुडिया का है अगला चित्र यह देखिए क्या लिखा हुआ है बना हुआ है गुलाब गुलाब का फूल बना हुआ है अब यहां चित्र बना हुआ है गुलाब का लिखा है जुराब गुडिया गुलाब और जब चित्र गुलाब का है तो अब हम गुलाब पे गुलाला बना देंगे इस तरह से अब चित्र बना हुआ है कच्वा सामने लिखा है दातुन छूरी कच्वा अब कच्वे का चित्र है तो कच्वे में हम इस तरह से कच्वे की यह शब्द लिखा हुआ है कच्वे का तो हम इस पे गोला बना देगे प्रश्ण तीन आक्षरों को मिला कर लिखो अब जैसे नमबर एक में लिखा है का प्लच्छा छोटाओ की मात्रा और आ की मात्रा सामने लिखा है कच्वा ठीक है अब इसी तरह से नमबर टू लिखा है प प में छोटाओ की मात्रा ज ज में आ की मात्रा र र में बड़ी की मात्रा तो यहां लिखेंगे हम पुजारी प प में छोटाओ की मात्रा ज ज में आ की मात्रा र और र में बड़ी की मात्रा तो यह हो गया पुजारी, ठीक है? अब इसी तरह से लिखा है ये चुहिया, कुली, लोहार हमको सामने लिखना है प्रशन चार है चित्रों के नाम लिखो, अब यहाँ कुछ चित्र बने हुए है, उन्हें देखकर उनका नाम हमको सामने लिखना है ये है धनुश ये क्या बना हुआ है कुर्ता हम यहां लिखेंगे कुर्ता ये चित्र बना है गुलाब तो यहां लिखेंगे गुलाब और ये है बुढिया चित्र बना है बुढिया का हम यहां लिखेंगे बुढिया ये जो काम है आपको अपनी बुक में ही करना है इसको आप कॉपी में नहीं करेंगे सबसे उपर यहाँ आप डेट टालेंगे डेट मेंशन करेंगे जिस डेट में यह वर्क कर रहे हैं वो डेट यहाँ लिखेंगे और फिर उसके बार, डेट लिखने के बार, आप ये वर्क अपनी बुक में करेंगे ये दोनों काम आपको अपनी बुक में ही करना है कल फिर मिलेंगे, बाई बच्चों